हेलो दोस्तो नमस्कार बहुत बहुत श्वागत है आप लोगों का आप की चैनल टेख बिगनर में मेरा नाम है स्वदेश तो गाईज आज मैं जो वीडियो शूट कर रहा हूँ अपने जो इयर फोन से उनसे सूट कर रहा हूँ और मैं इसको केंपेर करूँगा इस बोया बहुत अच्छा है तो गाईज मैं अगर जो अपनी सलहा दूँ तो यार ऐसा कुछ भी नहीं है यह जो माईक यही बेस्ट है और इसमें क्या बेस्ट है मैं वह आपको दिखाऊंगा तो गाईज वीडियो को बिना इसकी वे लास तक देखते रहना वीडियो काफी इंट्र रिकॉर्ड करेंगे तो गाईज यह तो मैं रिकॉर्ड ही कर रहा हूं और मैं आपको बता दूं मेरे बडोस में आपने कभी कुछते वह ने या बच्चों की आवाज या ट्रेक्टर की आवाज जरूर सुनी होगी तो काफी ज़्यादा नौइस सुना होगा तो गाईज आ इस बोया माइक को अपने मुबाइल में लगा देता हूं आपको दिखाता हूं यह मैंने अपने माइक निकल दिया और इसको में लगाता हूं तो गाईज यह देखी आपको इसने बहुत सारे नौइस सुनाई दे रहे होंगे बहुत सारी आवाज ने सुनाई दे रहे होंगी तो मैं चलिए अपनी आवाज थोड़े दिर चुप रहता हूं आपको दिखाता हूं तो गाईज आप बताइए कि कौन सा माइक बेस्ट है और इसमें आपको नौइस सुनाई पड़ रही कि नहीं काफिक बाहर की नौइस तो गाईज तो गाईज सुन सकते हैं कि आपको आवाज आ रही होगी हलकेल की आप अपने येरफोन लगाएं तो गाईज वह आपको आवाज को नौइस जरूर सुनाई पड़ेगा तो गाईज यही था आज का वीडियो और तो गाईज मैंने वीडियो बनाने का मकसद यही था कि यार जो मैंने पैसे बरबाद किये आप ऐसे मत बरबाद करो आपको बहुत सारे ऐसे अमेजॉन पे माइक मिल जाएंगे सो डेड़ सो दो सो रुबै की वो काफी यदा अच्छे माइक होते हैं और उनमें बैंटरी भी नहीं पड़ती इसमें गाईज तो बैंटरी भी पड़ती है हाँ इसमें आप इसे डेसलार से भी कनेट कर सकते हैं यह खासियत है तो गाईज आप मेंसे जो मेडल क्लास के क्र रिदने वाला हूं माइक उसका रिविव दूँगा और मैं आप इसको दिखाऊंगा कि इस माइक से वो किरना बेस्ट है तो गाईज बस यह पापुलर है और इसमें गाईज एक चीश क्या है कि अगर जो आप आपकी आवाज काफी ज्यादा तेज सुने पड़ती यही ची आप से 1 km की आवाज कवर कर लेका इक लोटर नहीं है तो पंद्रह-वीज कादम की आवाज कवर कर ले हैं जैसा देख रहे हैं कुट्ये बहुंक रहा था पर उस माइक से रिकॉर्ड कर रहा था ना कि बराबर उसमें सुनाई पड़ रहा था जो मेरे येरफॉन्स हैं तो आप देख सकते हैं कितने सारे कुत्ते भॉंक रहे हैं तो गाइस आप मेंसे बहुत सारे लोग जो क्रीटर्स नएना यूट्यूब पे आएं उस लिए सुच रहे हैं बोया माइक लेने का और मैं सुच रहा हूं इसे एक्सचेंज करने का चाहता हूं अगर जो आपके पास सो डेड़ सो रुपए भी हैं तो इसे अच्छा आपको माइक मिल जाएगा इसे आप लेने के कोई जरूरत नहीं ये इतना इच्छा बेश्ट नहीं है तो यार मैं इसको बहुत टाइम से यूज कर रहा हूं और मैं जब पहले उससे वीडियो सूट करता था एर फोन से तो मेरी आवाज काफी सुलो आती थी वह एर फोन गाइस कुछ गड़वर थें मैं जो एर फोन से रिकॉर्ड किया वो वीवो के एर फोन से जो उसके बॉक्स में आते हैं फोन के साथ तो गईस मुझे भी बहुत सौक चड़ा था बोया माइक लेने का पर मैंने ले लिए मेरे पास पैसे थे गाइज अगर जो मैं अगर जो पहले मैंनेजर मालूम होता कि यह ऐसा माइक है तो गाइज मैं यह माइक नहीं लेता और काफी अच्छे पैसे बच जाते उनका मैं कुछ और भी यूज कर लेता गृण स्क्रीन ले लेता तो गाइज आमें से जो अगर जो आप एक सेट अप है आपका अच्छा खासा बनाया हुआ जहां अंदर नहीं आता तो वहां पर जाके यह बोया माइक बेश्ट है मेरे साफ से अगर जो आपने खुले या चछत पर कहीं वीडियो शूट कर रहे हैं तो तो गैस मैं आपको रिकमेंड करता हूं कि आप अपने यहर फोन से सूट करिए उनके भी माइक बन जाते हैं बहुत सारी वीडियो आपको यूडियो पे मिल जाएंगे माइक बनाने की तो गैस उमीद है वीडियो अच्छा लगा होगा अगर जो वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कर देना और वीडियो शेर कर देना जिसे किसी और की भी हेल्फ हो सके और उसके पैसे बच सके तो गाइस आज का वीडियो बस इतना ही था तो गाइस मिलते हैं अपनी अगली किसी नई वीडियो में तो तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार जैहिन जैभारत